तैमूर फार्मिंग में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त तनवीर शेख। फिर आए आपके लिए कुछ खास लेके। दोस्तों, आज बात करने वाले हैं कि पशुओं का क्या है कृषि में महत्व। तो दोस्तों, वीडियो बहुत ही खास होने वाले है हर एक पशुपालक के लिए और हर एक किसान के लिए। तो वीडियो अंत तक जरूर देखें और चैनल पर नए और चैनल को सब्सक्राइब करने नीचे लाल बटन साथ बेल आइकन भी दिया है। अगर आप फेसबुक पे, फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो फॉलो करना ना भूले और वीडियो को लाइक और शेयर करें ताकि किसी का फायदा हो। चलिए दोस्तों, जानते हैं आज का मुद्दा। सदियों से मनुष्य किसी न किसी तरीके से पशुओं पर निर्भर है। पुराने समय से ही मनुष्य पशुओं को सीधा या असीधा तरीके से प्रयोग में ला रहा है। यदि खेती की बात करें तो पशुओं का इसमें बहुत बड़ा योगदान है। जैसे किसान पुराने समय में खेती के कामों में प्रयोग करता था, जैसे बैल की सहायता से खेत की जुताई कर फसल की बिजाई की जाती है और से कुएं में से पानी निकालने के लिए बैल सहायता करते हैं। वर्तमान समय में भी पशु एक महत्वपूर्ण भूमिका में निभा रहे हैं। देश की अर्थव्यवस्था में 16% लगभग पशुओं का योगदान है। कैसी होती है पशु खेती में सहायता, हम अभी आपको बताएंगे। हर एक पशुपालक को और किसान को इस पे गर्व होना चाहिए। तो दोस्तों, वीडियो अंत तक जरूर देखिए। आपको आज हम पूरी पशु की जानकारी देंगे कि हमारे लिए कितने वो महत्वपूर्ण हैं। यदि छोटी सी मधुमक्खी की बात करें तो यह फसलों में प्रसार के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। यदि यह अपना काम सही तरीके से न करे तो फसल की उपज कई गुना कम हो जाती है और दूसरी तरफ यह शहद बनाती है जिसका मनुष्य के द्वारा सेवन किया जाता है। यदि इस धरती से मधुमक्खी आलोप हो जाए तो मनुष्य भी इस धरती पर सिर्फ चार साल तक जीवन व्यतीत कर सकता है। कई किसान फसल की उपज बढ़ाने के लिए मधुमक्खियों के बक्से को फसल में रखने रखते हैं ताकि फसल की उपज बढ़िया निकले। अब देखेंगे मुर्गी। मुर्गी पालक भी किसी से कम नहीं। मुर्गियां भी मिट्टी की गुणवत्ता को बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। इसके लिए मुर्गियों के बीट को खेती की तैयार की समय डाला जाता है ताकि जो फसल की बिजाई के समय मिट्टी में ज़रूरी तत्वों की मात्रा बढ़ जाए और फसल सही तरीके से बढ़ सके। इसके अलावा मुर्गियों का एक और बहुत महत्वपूर्ण योगदान है खेतों में। यदि मुर्गियों को फसल में छोड़ा जाता है तो यह फसल में कीड़े को खा जाती है, जिससे किसान का कीटनाशक खरीदने का खर्च बच जाता है।
अब हम देखेंगे बकरी पालक। हमारे बकरी पालक भी इससे कम नहीं है। बकरियों के दूध और मेंगन लीद जिसे कहते हैं, दोनों ही बहुत फ़ायदेमंद होती है। बकरियों के लीद किसान का बहुत खर्च बचा देती है, क्योंकि यदि कोई किसान अपने खेत में मिट्टी बदलता है या नई मिट्टी खेत में डाली जाती है तो नई फ़सल की बिजाई के समय उसे काफ़ी मुश्किल होती है, क्योंकि मिट्टी फ़सल के लिए तैयार नहीं होती। ऐसे समय में बकरियों की लीद रामबाण का काम करती है। यदि बकरियों की मेंगन, जिसे लीद कहते हैं, का प्रयोग खेत की तैयारी से पहले किया जा, किया जाता है तो नई मिट्टी भी फ़सल की बढ़िया उपज देती है। यदि हम देखेंगे अभी भैंस का, तो यदि भैंस और गाय की बात करें तो इनका जैविक खेती में एक महत्वपूर्ण योगदान है। इनके मल मूत्र से खाद तैयार की जाती है। इनके गोबर से ही वर्मी कंपोस्ट तैयार की जाती है। इसके अलावा कीटनाशक बनाने में भी इनका मूत्र पेशाब प्रयोग किया जाता है। यदि किसान के घर पशु है तो उसका खेती में बहुत कम खर्च होता है, क्योंकि वह खाद भी घर में ही तैयार कर सकते हैं और कीटनाशक भी। गांव में अभी भी एक जगह से दूसरी जगह चारा या और अनाज को लेकर जाने के लिए पशुओं की ज़रूरत पड़ती है, जिसके साथ उनके यातायात के साधन भी पशु है। खेती विभिन्न खेती विभिन्नता की यदि बात की जाती है तो किसानों को ज़रूरत है इसे अपनाने की, क्योंकि इसके साथ किसानों को कई फ़ायदे हैं, जिसके साथ किसानों को आमदनी भी आती है और वह जिस पशु को पालते हैं उसके साथ उसकी खेती में भी सहायता होती है। किसानों की सहायता पशु तो करते हैं, पक्षी भी करते हैं, जो किसानों की सहायता करते हैं। खेतों में चिड़ियों भी कीड़े को खाती है और किसानों का नुकसान होने से बचाती है। अंत में यही कहा जा सकता है कि जो किसान खेती के साथ साथ पशुपालन करते हैं उन्हें दोगुना मुनाफा होता है। दोस्तों, आज हमने देखा पशुपालन के क्या है लाभ। तो हर एक पशुपालक को अपने पशुपालन पे गर्व होना चाहिए और हर एक किसान को आज अपने किसानी पे और पशुपालक पे गर्व होना चाहिए। जो जो भाई कहते हैं पशुपालन में प्रॉफिट नहीं है या किस खेती किसानी में हम पशुपालन का क्या इस्तेमाल करें, तो उन्हें ये वीडियो ज़रूर शेयर करें दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए आओ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं हूँ आपका दोस्त तनवीर शेख, तैमूर फार्मिंग आपका स्वागत है। Thanks for watching दोस्तों।